मोबाइल फोन के प्रभाव पर निबंध। वर्तमान वैज्ञानिक युग में मोबाइल के प्रभाव से शायद ही कोई व्यक्ति बचा हो। आज हर व्यक्ति की जेब में या हाथ में मोबाइल फोन दिखाई पड़ता है। मोबाइल फोन हमारे जीवन की आवश्यकता बनकर रह गया है। इसके बिना जीवन सूना सूना प्रतीत होता है। यह विज्ञान की एक चमत्कारी देन है। इसके नित्य नए नए रूप बाजार में दिखाई दे रहे हैं। अब इस फोन में कैमरा भी लग गया है। इसमें बोलने वाले का चित्र भी आ जाता है। यह मोबाइल फोन संपत्ति भी है और विपत्ति भी। हर चीज़ के दो रूप होते हैं, सुखद और दुखद। मोबाइल का सुखद रूप यह है कि इसे कहीं भी, कभी भी आसानी से ले जाया जा सकता है। इसे जेब में रखा जा सकता है अथवा हाथ में पकड़ा जा सकता है। अब फोन सुनने या करने के लिए कहीं बैठकर समय बर्बाद करने की आवश्यकता नहीं है। आपका फोन आपकी जेब में हाजिर रहता है। इसका सर्वाधिक लाभ व्यापारी वर्ग के साथ साथ दैनिक कार्य करने वालों मजदूरों को है। व्यापारियों का आधे से अधिक काम मोबाइल पर ही हो जाता है। अब उन्हें कहीं जाने की आवश्यकता ही नहीं रहती। व्यापारी के लिए एक एक मिनट की कीमत होती है। श्रमिक वर्ग अर्थात छोटे छोटे कामगार जैसे राजमिस्त्री, पेंटर, प्लम्बर, बढ़ई के पास जाने की और उन्हें ढूँढने की ज़रूरत नहीं रह गई है। अब उनके पास मोबाइल है। उन्हें फ़ोन कीजिए, वे तुरंत हाजिर हो जाते हैं। आपका समय और श्रम बचता है, उन्हें काम मिलता है। उनके रोजगार के अवसर बढ़ गए हैं। अब उन्हें घर बैठे ही बुला लिया जाता है। मोबाइल फोन के ज़रिए आप हर समय शेष दुनिया से जुड़े रहते हैं। आप देश के किसी भी हिस्से में हैं या विदेश में हैं, मोबाइल का बटन दबाते ही सारा हाल आपको ज्ञात हो जाता है। है ना कमाल? मोबाइल में कॉलों का रिकॉर्ड दर्ज रहता है, अतः इसकी सहायता से अपराधियों को पकड़ना आसान हो गया है। अब तो कोर्ट द्वारा भी इसमें दर्ज बातचीत को मान्यता दे दी गई है।
मोबाइल के कुछ दुखद रूप भी है। इनका दुरुपयोग अश्लील और अभद्र वीडियो भेजने में हो रहा है। अनचाही कॉल लोगों का समय बर्बाद करती है। इसका अत्यधिक प्रयोग कानों पर बुरा असर डाल रहा है। लोगों के लिए अब यह फैशन बनता जा रहा है। इसका अधिक प्रयोग उनकी कार्य क्षमता को घटा रहा है।